NSUI पूरे देश में बहुत दिनों से इस कोशिश में है कितने महतपूर जो परिक्षा प्रिक्षा होने जा रही है इसको फिलाल के लिए पोस्टपॉन करना चाहिए क्योंकि नौजवानों के बच्चे बच्चियों के जीवन का सवाल है उनके स्वास्त का सवाल है इंदुस्त में लाखों बच्चों की जिंदिकी के साथ खिलवार करना मैं समझता हूं गलत है और केंच सरकार ने जो जिद पकड़ी है उजिद को छोड़ना पड़ेगा आज संपूर्ण भारत वर्ष में कॉंग्रेस पार्टी ने ने धरना दिया है नौजवानों की बात को मने मुख के में डालें मैं समझता हूं गलत है देश में पबिक ट्रांसपोर्ट बंद पड़ा है होटल बंद हैं जो बच्चे ग्रामी छेत में रहते हैं वो कैसे शहरों में जाएंगे कहां पर रहेंगे किस बस में जाएंगे किस ट्रेंड में जाएंगे कोई विवस्ता नहीं करी गई और शेहरों के इंडर जो कंटेनमेंट जोने जहां कर्फियू लगा हुआ है जा संकमेंड के काफी केसे हैं वहां से लोग कैसे निगल पाएंगे एक बज़े एकजाम हैं लोग एक रात पहले जाएंगे ये सब विवस्थाइं करने के लिए मैं समस्तों समय लगेगा जगे डिस्टन्स बहुत कम है और सरकार के पास संसादन है कि खुले स्पेस में वह लोकल एक्जाम करा सके लेकिन यह पूरे देश के परिक्षा हैं किसको कहा जाना है लाखों लाख बच्चे इसमें इन्वाल्ड हैं लोगों के भविश के लिए परिक्षा बहुत महित्प और लंपिक केम पोस्पॉन हो गए सप्रतियुक्ता हैं पोस्पॉन हो रही हैं तो सरकार को जिद नहीं अंड़नी चाहिए हमारे आजे माकेंजी राजिस्थान से भलीबादी परिचित हैं इससे पहले 2013 में जब चुनाव हुए थे तो टिकेट वितरन में वो सेलेक्षिन क कम लोग मिल पाएंगे लेकिन फिर भी सभी साथो संभाग में जाने को उनका प्रोग्राम बना है यह स्वागत योग है सब नेताओं से एमेले से जिले के पदेदकारियों से मुलाकात करेंगे और संगठन और सत्ता के अंदर कैसे तालमिल मिलाकर हम जनता की आकांक्सों प मिलेगी और जो मुद्धे हम लोगों ने उठाए थे उस पर संगठन कारवाई करेंगे ताकि गवर्मेंट, सरकार, संगठन, संगठन जुड़े लोग सब को लगे कि हम बराबर के भागिदार हैं जनता से अपनी वादे की हैं उनको जल्द पूरा करें क्योंकि तीन साल ब झाल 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 झाल